वैसे कद्दू खाना मेरे ख्याल से बहुत ही कम लोगों को पसंद होता है बिकॉज इसका जो टेस्ट है ना वो थोड़ा सा मीठा मीठा होता है लेकिन आज हम जो सबजी बनाएंगे दही वाली कद्दू की सबजी इसे खाने के बाद आप इसको बार बार बनाएंगे बहुत ही टेस्टी रेसिपी है रोटी पराठा पूरी किसे के साथ भी सब कर सकते हैं और टिफिन में भी लेके जा सकते हैं तो चलिए पटावट से शुरू करते हैं दही वाली चटपटी से कद्दू की सबजी बनाने के लिए सबसे पहले दो-तीन बड़े चमच तेल डाल कर इसे गरम करेंगे जैसे ही तेल गरम हो जाएगा हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चमच मेथी के दाने और 10-12 कड़ी पत्ते कुछ सेकेंड्स के लिए इसको फ्राई करेंगे ताकि अपना फ्लेवर ओयल में रिलीस कर दे पैन को थोड़ा सा कवर कर दे क्योंकि कड़ी पत्ता बहुत ही जोर से उड़ता है अब हम डालेंगे एक छोटा चमच जिंजर गाली का पेस्ट कुछ सेकेंड्स के लिए इसको भी फ्राई करेंगे और आप देख सकते हैं कितने जोर से उड़ने लगा है तो थोड़ा सा सावधा नहीं सकरें अब हम डालेंगे तीन-चार कटी हुई हरी मिर्च तीखा अपने हिसाब से आप इसमें एड़ कर सकते हैं साथ-साथ हम डाल देंगे 500 ग्राम कटेवे कड़ू यहाँ पर मैंने कट्दू को छिलकों के साथ ही काटा है और यह बिल्कुल पीले वाले कट्दू है तीन-चार मिनट के लिए मेडियम फ्लेम पर हम इसको फ्राइ करेंगे आज के इस कट्दू की सबजी को हम बिल्कुल डिफरन स्टायल में बनाएंगे बहुत ही जबर्दस और बिल्कुल टेस्टी-टेस्टी सा बनकर त्यार हो जाएगा तो रेसे भी को एंट तक जरूर देखे कट्दू फ्राइ करने के बाद आदा चोटा चमच हल्दी पौडर डालेंगे एक चोटा चमच रेट चिली पौडर और एक चोटा चमच धनिया का पौडर सारे चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और हाँ गैस की फ्लेम को इस समय लो पर रखे ताकि मसाले जले नहीं थोड़ा सा मसालों के साथ हम pumpkin को अच्छे से mix कर लेते हैं और फिर हम pan को cover कर देंगे 2-3 मिनट के लिए low flame पर ताकि मसालों का flavor कद्दू के अंदर अच्छी तरीके से आ जाए अब 2 मिनट के बाद मैंने इसको खोल लिया है अच्छी तरीके से वापस से चला लेंगे वैसे तो कद्दू बहुत ही जल्दी से पक जाता है लेकिन मसालों के साथ कद्दू को fry बहुत ही अच्छी से करें तभी सबजी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और वापस से हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करते वे थोड़ा सा और फ्राई करेंगे नमक जब अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए फिर हम इसमें एड़ करेंगे 6-7 बड़े चमच दही लेकिन दही डालने से पहले गैस की फ्लेम को आप बंद कर दे उसके बाद आप इसमें दही आड़ करें क्योंकि अगर आप गर्मा गरम पकते वे पंकिन में दही आड़ करेंगे तो दही जो है बिल्कुल फट जाएगा तो गैस को बंद कर दे ताकि टेंपरेचर हलका सा डाउन हो जाए फिर दही डाले और लगातार इसको अच्छे से चलाते वे मिक्स कर दे जब मसालों के साथ कद्डू के साथ दही अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा फिर हम गैस की फ्लेम को उन करेंगे और नॉर्मली जैसे हम पका रहे है वैसा ही पकाएगे तो मिक्स हो चुका है गैस की फ्लेम को मैंने ओन कर दिया है, एक दो मिनट के लिए हम इसको पका लेते हैं, और इसे हमें लगातार चलाते रहना है, एक चथाई छोटा चम्मच गरम मसाला आट करेंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे, आज की इस रेसिपी में आपने देखा कि मैंने बिल अब मैंने डाल दिया है थोड़ा सा पानी और अच्छे से एक बार मिक्स कर देंगे, पैन को कवर करेंगे और तीन-चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इसे पका लेंगे, तीन-चार मिनट के बाद इसे खोल लेते हैं, इसे तब तक पकाना है जब तक की कद्दू से पक चुका है तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डालते हैं, और हमारी गर्म गरम चटपटी धमाके दार कद्दू की सबजी बिलकुल रेडी है, इसे आप रोटी पराठा पूरी के साथ एंजॉय करें, और मेरे बताय हुए त से भी आपको अच्छी लगी हो, तो प्लीज इसे लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें, नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए याज से बेल को भी जरूर अन करें, थैंक्स वर वाचिंग